हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है everythinghomemade पे। Medisalic Soap का आज मैं रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। मैं हूँ श्वेता और वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है ताकि मैं पूरी जानकारी दे सकूँ। अगर आप गोरे होने के लिए, Skin को फेयर करने के लिए या फिर Skin की प्रॉब्लम्स को ख़त्म करने के लिए medisalic Soap का यूज़ करने वाले हैं, तो अगर आपको ये लगता है कि ये कैसा रिजल्ट देगा, ये बातें जाननी है आपको, सो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। 100 ग्राम की प्रोडक्ट क्वांटिटी इस सोप की आती है। एंड इससे पहले मैंने medisalic cream जो ऑइंटमेंट क्रीम है उसका भी रिव्यू शेयर किया है, वो भी दो वीडियोस में, ताकि मैं आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर दे सकूं। तो दोनों ही वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से जाकर चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइस इसकी सिक्सटी फाइव रुपीज़ है। Definitely five percent five rupees off पे मिल जाता है मार्केट में आपको आ, किसी भी मेडिकल शॉप पे। एंड इसकी सेल्फ लाइफ जो है टू इयर्स की है और हंड्रेड ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी है। Medisalic Soap की एक खासियत मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, जो ये है कि अगर आप इस सोप को परचेज़ करते हो ना, तो इसके अंदर से फ्रेगरेंस आपको बहुत ही अच्छी वाली मिलने वाली है। मतलब बहुत ही ज़्यादा हार्ड फ्रेगरेंस नहीं है एंड बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, बट अच्छी लगती है इसकी फ्रेगरेंस, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी। अगर ये सोप अगर आप कहीं रखते हो, इसकी फ्रेगरेंस बहुत ही ज़्यादा कमाल की लगेगी। ये बार जो है इस साबुन का, ये आपको विदाउट पॉलीथीन रैपिंग के मिल जाता है। तो ये बार ऐसे ही डब्बे के अंदर मिलता है आपको जब आप इसको अनबॉक्स करते हो तो। एंड काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में ये प्रोडक्ट जो है थिक बार के रूप में है, तो अच्छा खासा चल जाता है। अगर दो पर्सन अगर यूज़ कर रहे हैं तो महीने भर तो चल ही जाना है इस सोप को। एंड अब इसे जान लेते हैं कि इसको यूज़ कैसे करना है। तो आपको इसको कभी भी यूज़ कर सकते हो, आप इसे दिन में यूज़ कर सकते हो, रात को यूज़ कर सकते हो। आप चाहे तो इससे फेस वॉश कर सकते हैं, आप चाहे तो इससे फुल बॉडी वॉश भी कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ मना ही नहीं है यहाँ पर। सबसे पहले तो इसके इंग्रेडिएंट आप देख लीजिए। आलमंड इसमें मिलाया गया है, आलमंड ऑयल, जो कि आपकी Skin के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, आपको भी पता है। एलोवेरा एक्सट्रैक्ट है एंड कोकोनट इसमें मिलाया गया है। तो कोकोनट क्या होता है, Skin को मॉइस्चराइज करता है, नरिश करता है एंड वाइटनिंग इफेक्ट देता है। आलमंड भी सेम एज it वही काम करता है। एंड एलोवेरा एक्सट्रैक्ट जो है वो आपकी Skin को सॉफ्ट, प्रॉब्लम फ्री बनाते हैं। तो अच्छा खासा इसमें इंग्रेडिएंट भी जो इसके की इंग्रेडिएंट है वो अच्छे खासे यूज़ किए गए हैं इसमें। टर्क कंपनी के द्वारा ये सोप बनाया जाता है। यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके रिजल्ट की। तो रिजल्ट अगर आप ये सोच करके परचेज़ किए हैं कि मैं इससे फेस वॉश करूँगी डेली या फिर करूँगा, एक तो सबसे पहले ये मेंस एंड वुमेन्स दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, तो मेल फीमेल की मनाही नहीं है। तो अगर आप इसको ये सोच करके परचेज़ कर रहे हैं कि आपकी Skin को फेयरनेस इफेक्ट देगा, सबसे पहले मैं फेयरनेस की ही बात कर रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि आजकल सबकी समस्या ऐसी हो गई है कि स्किन पे झाइयाँ आ जाती हैं, उसके ऊपर से स्किन पे पिगमेंटेशन आ जाता है, टैन आ जाता है, स्किन जो है वो थोड़ी डल दिखने लगती है। तो सबको ऐसा ही कुछ भी चाहिए प्रोडक्ट जो कि वो फेस पे यूज़ करें एंड स्किन की डलनेस ख़त्म हो जाए। तो जी हाँ, बिल्कुल ये वैसा वर्क भी करता है। अगर आप मैजिकल वर्क नहीं करता है, कोई भी सोप या क्रीम आपको एक रात में नहीं रिजल्ट दे सकते हैं। दो महीने तीन महीने आप लगातार यूज़ करेंगे तो आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो अच्छा खासा रिजल्ट है। अगर आप इससे फेस को वॉश करते हैं, बॉडी को वॉश करते हैं, तो एक तो ये आपकी स्किन को ना एकदम मतलब लगता है कि मैल डर्ट गंदगी को डीप क्लीन कर दिया, ऐसा फील भी होता है और ये ऐसा वर्क भी करता है। अब मैं अगर इसकी बात कर लूँ कि ये पिंपल वाले फेस पे लगानी चाहिए या नहीं, अगर आपके पेनफुल पिंपल्स हैं, स्किन की प्रॉब्लम है जो पेनफुल है, तो आपको नहीं यूज़ करना चाहिए ऐसे क्रीम्स या फिर सोप। अगर झाइयाँ हैं और टैन है तो उस पर आप यूज़ कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किस स्किन टाइप के लिए, तो ऑयली स्किन टाइप इसे यूज़ कर सकते हैं, ड्राई स्किन टाइप इसे यूज़ कर सकते हैं, normal skin type and sensitive skin वाले पैच टेस्ट कर लें। उन्हें अगर महसूस होता है कि उन्हें ये समटाइम रिएक्शन नहीं कर रहा है, इचिंग नहीं दे रहा है, then फिर वो यूज़ कर सकते हैं। बट एक और चीज़ मैं आपको क्लियरली बता दूं यहाँ पे कि ड्राई स्किन जो है वो इसे समर में यूज़ कर सकती है, क्योंकि समर में ड्राई स्किन भी थोड़ी ऑयली हो जाती है, तो वो यूज़ कर सकती है। बट विंटर में आप इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं ड्राई स्किन वाले। अब बात कर लेते हैं इसके रिजल्ट कितने दिन में मिलते हैं, तो दो से ढाई महीने में आपको इसका रिजल्ट दिखने स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये सोप जो है काफ़ी अच्छा है, इसके रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं, बट हर चीज़ की कुछ नुकसान भी होते हैं जो कि मैं इस वीडियो में बताना चाहूँगी। कोई भी प्रोडक्ट परफेक्ट नहीं होता है सबके लिए, किसी के लिए नुकसानदायक भी होता है। तो अगर आपकी स्किन थोड़ी सेंसिटिव है, जो कि थोड़ा बहुत रिएक्शन करके कभी-कभार पिंपल्स निकल जाते हैं, किसी प्रोडक्ट से रिएक्टेड है, तो इस प्रोडक्ट के साथ भी आपके साथ ऐसा हो सकता है, गारंटी नहीं है। मैं आपको बस ये बताना चाहती हूँ कि स्किन पे ना कभी-कभार किसी-किसी के दो तीन ऐसे पिंपल्स आने लगते हैं जो पेनफुल नहीं होते, बस ऐसे बम्प्स होते हैं। अगर आप Medisalic Soap यूज़ कर रहे हो और अगर आपको वो रिएक्ट कर रहा है तो, या फिर रेड रैशेज आ सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि सबके साथ होगा, इतना डरने वाली बात है बिल्कुल नहीं है। बस मैंने कुछ कमियां इसकी बताई हैं जो कि हर एक क्रीम और हर एक स्किन केयर कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में होते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। और मेरे साथ भी ऐसा है, मेरी स्किन ड्राई है एंड अगर मैं इसे यूज़ करती हूँ तो मुझे रिज़ल्ट तो काफ़ी अच्छा मिलता है, बट एक आध मेरे छोटे-छोटे टिनी बम्प्स निकल आते हैं फेस पे। तो अगर आप उसे इग्नोर करेंगे then फिर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप उसे लाइटली नहीं लेकर के डीपली लेते हैं तो फिर आप इसे यूज़ ना करें। और ये था मेरा आज का रिव्यू। Medisalic Ointment Cream का भी मैंने रिव्यू किया है, वो भी जाके चेक कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। डेफिनेटली, क्योंकि वो रिजल्ट बहुत ही इफेक्टिव देता है, बट आपको स्किन टाइप के हिसाब से ही उसे लगाना है। इस बात की जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, ऐसे ही नहीं परचेस कर लेना है। <laughs> तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको कैसा और वीडियो चाहिए, कौन से प्रोडक्ट का रिव्यू चाहिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ये था हमारा आज का रिव्यू, पसंद ज़रूर आया होगा आपको, I hope आप लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।